Friends, आज हम एक ऐसी रेसिपी लेकर आए हैं जो आपको बहुत ही पसंद आने वाली है, बहुत टेस्टी बनने वाला है पत्ता गोभी की रेसिपी। तो चलिए शुरू करते हैं। पत्ता गोभी को हम क्रश करेंगे, धो के साफ कर लेंगे, कट कर लेंगे और पत्ता गोभी का हम पराठा तैयार करेंगे। जैसे कि आपको भी सुनकर अजीब लग रहा होगा, लेकिन पत्ता गोभी का पराठा बहुत ही टेस्टी बनता है। जिस तरह से आप आलू के पराठे बनाते हैं, मूली के पराठे बनाते हैं, मटर के पराठे बनाते हैं, गोभी के पराठे बनाते हैं, सेम उसी तरीके से आप पत्ता गोभी का भी पराठा बनाना शुरू करेंगे। इस वीडियो को देखने के बाद आपको पत्ता गोभी का भी पराठा बनाने का बहुत ही मन करेगा, जिससे सारी चीज़ों का आप पराठा बनाते हैं वैसे ही। तो बस हमें पत्ता गोभी को क्रश करके तैयार कर लेना है। पत्ता गोभी को अच्छे से धोकर साफ कर लेना है और इसके बाद पत्ता गोभी को हमें क्रश करके तैयार करना है। सर्दियों में पत्ता गोभी सस्ता मिलता है तो हम इसका पराठा तैयार करेंगे। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। पत्ता गोभी तैयार हो गया है। अब हम यहाँ पे थोड़ा सा गाजर यूज़ करेंगे। सर्दियों में गाजर बहुत ही अच्छे मिलते हैं तो गाजर को ज़रूर यूज़ कीजिएगा। पराठे के साथ जब आप गाजर को यूज़ करेंगे बहुत ही टेस्टी बनेगा पत्ता गोभी और गाजर का पराठा। यदि आप गर्मी में बना रहे हैं तो आप गाजर नहीं मिलता है तो चलेगा, आप सिर्फ पत्ता गोभी का भी बना सकते हैं। यहाँ पे थोड़ा सा एक चम्मच हमने यहाँ पे नमक डाला है। नमक डालने के बाद गाजर को पत्ता गोभी को मिक्स कर देंगे। मिक्स करके हम इसे थोड़ी देर के लिए साइड में रखेंगे। गाजर और पत्ता गोभी का स्वाद बहुत ही टेस्टी बनता है। तो इस पराठे को जब आप खाएंगे तो आपको अच्छा लगेगा, बहुत ही पसंद आएगा। तो आप देख सकते हैं गाजर को नमक के साथ हमने मिक्स कर दिया है और इसके बाद हम इसे थोड़ी देर के लिए साइड में रखेंगे और इसके बाद हम चटनी बनाएंगे। पराठे के साथ चटनी तैयार करेंगे ताकि चटनी का जो स्वाद है वो पराठे के साथ बहुत ही अच्छा लगता है खाने में। तो चलिए अभी चटनी बनाते हैं। चटनी बनाने के लिए मैंने यहाँ पे कच्चे वाले टमाटर लिए हैं। अगर आपके पास कच्चे टमाटर ना हो तो पके टमाटर का यूज़ कर सकते हैं, लेकिन कच्चे वाले टमाटर का धनिया की चटनी आप जब बनाएंगे तो आप देखेंगे बहुत ही टेस्टी बनता है। कच्चे वाले टमाटर का चटनी बहुत ही स्वादिष्ट होता है। तो अगर आपको कच्चा वाला टमाटर मिल जाता है तो आप ज़रूर कच्चा वाला ही टमाटर यूज़ कीजिएगा। और यहाँ पे मैं थोड़े से लहसुन और हरी लहसुन के साथ हरी मिर्च ऐड करूँगी। स्वाद के साथ बहुत ही अच्छा आएगा हरी मिर्च के साथ चटनी। और यहाँ पे मैं देसी धनिया की पत्ती यूज़ कर रही हूँ। देसी धनिया की पत्ती अगर आप यूज़ करते हैं तो इसमें आपको काटने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। यदि आप मोटे डंठल वाले धनिया की पत्ती यूज़ कर रहे हैं तो उसे थोड़ा रफली रफली काट लीजिएगा ताकि चटनी बहुत ही टेस्टी बने। इसे हम थोड़ी देर के लिए मिक्सर ग्राइंडर को ग्राइंड करेंगे। इसके बाद हम इसे निकालेंगे।
तो मैं इसे थोड़ी देर के लिए ग्राइंड कर ली हूँ और अब मैं यहाँ पे नमक यूज़ करूँगी। नमक डाल स्वाद अनुसार डालिए और इसे थोड़ी देर के लिए और ग्राइंड कर लीजिए ताकि चटनी बहुत ही बारीक पीस कर तैयार हो जाए। तो चटनी हमारा बिल्कुल रेडी है, इसे हम किसी बोल में खाली कर देंगे। आप देख सकते हैं चटनी बहुत ही टेस्टी दिख रहा है और खाने में धनिया की चटनी तो बहुत ही प्यारी लगती है, किसी भी चीज़ के साथ आप खाते हैं। अब जो हमारा जो पत्ता गोभी और गाजर का जो बैटर हमने तैयार किया है, इस बैटर को क्या करना है, इसे पानी जो पूरा छोड़ दिया है, हम क्या करेंगे, एक कपड़ा डालेंगे, कॉटन का कपड़ा, और इस पत्ता गोभी को और गाजर को हम इसमें डालेंगे। और जितना भी ये पानी छोड़ा है, जितना भी इसमें मॉइस्चर आ गया है, इसे सारे को हमें निकालना है। तो हम एक कॉटन का कपड़ा लेंगे और इस कपड़े में डालकर इसे अच्छे से दबा के इसका जो पानी है वो हमें निकालना है, ताकि इसमें बिल्कुल भी पानी न रहे। यदि आप इसमें पानी रह जाएगा तो आपको पराठे बनाने में तकलीफ आएगी, तो आपको परेशानी होगी, इसलिए आप इसके पानी को पहले ही निकाल दीजिए। तो इसे हाथों से दबाते हुए पानी हमें निकालना है। आप देख सकते हैं पानी बहुत ही ज़्यादा, नमक डालने के बाद और ज़्यादा छोड़ देता है, तो इसे हमें अच्छे से निकालना है। अब इस पानी को हमें फेंकना नहीं है। इस पानी को हम क्या करेंगे, जब हम आटा गूंदेंगे तो आटा बनाने में हम इस पानी को तैयार करेंगे और इस पानी को डालकर ही हम आटा गूंद लेंगे। तो आप देख सकते हैं पत्ता गोभी बिल्कुल अच्छे से निकाल दिए हमने पानी। अब हमें इसमें थोड़े से मसाले ऐड करना है। पत्ता गोभी में मसाले हम ऐड करेंगे। यहाँ पे हमें यहाँ लहसुन, अदरक और मिर्च का पेस्ट मैं यहाँ पे डाल रही हूँ। और इसके साथ हम यहाँ पे डालेंगे थोड़ा सा काली मिर्च का पाउडर, थोड़ा सा धनिया का पाउडर, थोड़ा सा आमचूर पाउडर हो तो आमचूर पाउडर डाल दीजिए। मैं यहाँ जीरा पाउडर डाल रही हूँ। थोड़ा सा हल्का सा हम यहाँ पे हल्दी का पाउडर डालेंगे। और आमचूर पाउडर नहीं है तो आप इसमें थोड़ा सा चाट मसाला भी डाल सकते हैं टेस्ट बढ़ाने के लिए। और ये बहुत ही स्वादिष्ट चटनी पराठा आपका तैयार हो जाएगा। चटनी के साथ पराठा बहुत ही स्वादिष्ट लगेगा। तो आप देख सकते हैं मैं यहाँ पे चा, चाट मसाला भी ऐड कर दे रही हूँ। और अब इसमें हम नमक डालेंगे स्वाद अनुसार। नमक हमने पहले डाला था लेकिन वो पानी में चला गया है, इसलिए नमक हमें यहाँ पे डालना है। जो पानी में जो आटे में जो हम नमक डालेंगे वो आटे में हमें नमक नहीं डालना है, क्योंकि पानी में नमक ऑलरेडी है, तो हम सिर्फ पत्ता गोभी में ही नमक डालेंगे। अब हम इस पानी को डालकर आटा को तैयार कर लेते हैं। आटा में हमें नमक ऐड नहीं करना है, जो पानी है उसी पानी से हमें आटा तैयार करना है। आप देख सकते हैं पराठा के लिए आटा हमें सॉफ्ट आटा गूंदना है। आटा तैयार है। अब हम क्या करेंगे, छोटे से गोला को हम तैयार करेंगे। मैं यहाँ दो तरह से आपको पराठा बनाने के लिए विधि बताऊंगी। जो भी तरीका आपको पसंद आता है, जो भी विधि आपको पसंद आती है, उस हिसाब से आप पराठा तैयार कीजिए। सबका पसंद अलग-अलग होता है।
लेकिन मैं यहाँ दो तरीका बताऊँगी जिससे आप बना सकते हैं पराठा को। तो मैं ये पहला तरीका जो है, वो जो कॉमन सभी लोग बनाते हैं गोला करके और उसके बीच में जो भी भरावन है उसको भर लेते हैं और उसके बाद इसे गोल गोल बेलकर हम पराठे को तैयार करते हैं। तो पहला तरीका जो पुराना वाला है, मैं वही तरीका अपना रही हूँ। दूसरा तरीका जो मैं बताने वाली हूँ, वो जो तरीका है, वो भी बहुत आसान है बनाना, बहुत ही अच्छा से बन जाता है और बहुत यूनिक बन जाता है। उससे पराठा हर लेयर में मिलता है तो मैं वो वाला भी बताऊँगी आपको। तो आप देख सकते हैं पराठा मैं मीडियम फ्लेम पर पराठा को मैं बना रही हूँ, बहुत ही टेस्टी पराठा बनता है। ये दूसरा जो तरीका है, इसमें हम क्या करेंगे, रोटी को बड़ा सा बेल देंगे। जितना बड़ा आपका चकला है उस हिसाब से थोड़ा सा बड़ा गोला लीजिए और बड़ा रोटी जैसा आप बेल लीजिए, ठीक है। और इसके बाद हम क्या करेंगे, रोटी की तरह बेलने के बाद जो भरावन है उस भरावन को हम बीच में रखेंगे। पहले मैं इसमें घी डाल देती हूँ ताकि पराठा ये पकता रहे, ताकि जब तक ये पकेगा दूसरे में हम भरावन तैयार करेंगे। तो आप देख सकते हैं भरावन को हमें पूरे रोटी में फैलाना है। फ्लेम को मीडियम रखेंगे ताकि ये जो पराठा है ये भी पकता रहे। तो आप देख सकते हैं पराठा कितना अच्छे से फूल गया है और ये पराठा हमारा तैयार हो गया है। इसके साथ हम दूसरा वाला भी पराठा बनाएंगे। तो आप देखिए कितना सुंदर पराठा बनके तैयार हुआ है। और इस पराठे को हम क्या करेंगे, एक जगह चाकू से कट कर लेंगे और इसे चारों साइड से फोल्ड कर लेंगे। ये देखिए ये त्रिकोण पराठा है और ये जो पराठा है ये बनाना जितना आसान है उतना ही खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। मैंने इसके साथ मूली के पराठे का भी वीडियो बनाया है, वो भी आप देख सकते हैं। आपको वीडियो के एंड में उसका लिंक मिल जाएगा, आप देख लीजिएगा। बस आप देखिए पराठा बनाना कितना ही आसान है और इसके हर लेयर में आपको मसाला मिलेगा। जो भी आप भरावन भरते हैं वो भरावन आपको इस हर लेयर में आपको मिलेगा। तो ये पराठा लोगों को ज़्यादा पसंद आता है। तो अगर आप भी ऐसा पराठा बनाना चाहते हैं तो आप इसको इस तरह से भरावन करके बनाइए। इसी तरह से आप स्क्वायर में भी पराठा बना सकते हैं। जैसे मैंने रोटी बेल कर बनाया वैसे ही चारों तरफ भरावन डालकर और दोनों साइड से फोल्ड करके आप उस तरह से स्क्वायर में भी पराठा बनाकर तैयार कर सकते हैं। तो बस आपको ये त्रि, त्रिकोण पराठा भी आपको पसंद आएगा। इसी तरह मैंने मूली के पराठे भी मैंने बनाकर दिखाए हैं, मैंने उसके वीडियो का लिंक मैं दे दूंगी वीडियो के एंड में। तो आप देख सकते हैं बहुत ही कम समय में पराठा बनकर तैयार हो जाता है। और ये पराठा जब आप खाएंगे तो आप जिस तरह सारी चीज़ों का पराठा बनाते हैं वैसे ही ये भी पराठा आप पत्ता गोभी का भी पराठा जल्दी जल्दी बनाना शुरू करेंगे। तो आप एक बार इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, comment ज़रूर कीजिएगा। आप इस बार इस पराठे को पत्ता गोभी का पराठा ट्राई कीजिएगा। अगर आप पसंद आता है तो आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको पत्ता गोभी का पराठा कैसा लगा। और इसी तरह आप सुंदर सुंदर से पराठे बनाइए और सर्व कीजिए। आपको मुझे पूरा यकीन है कि आपको ये पत्ता गोभी का पराठा ज़रूर से ज़रूर ही पसंद आएगा। तो video को लाइक, comment करना बिल्कुल ना भूलें। मिलती हूँ नेक्स्ट video में, तब तक के लिए धन्यवाद। Thank you.